नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Pandey ji technical में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे UP board and CBSE board ने बोर्ड परीक्षा 2020 में बहुत बड़ा बदलाव किया है, जो कि आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं। एंड ये खबर जो है वो हिंदुस्तान में प्रकाशित किया गया है, सो इस चीज़ को आप यहाँ पे देख भी पा रहे होंगे। सबसे पहले हेडलाइंस जान लेते हैं कि हेडलाइंस में क्या-क्या लिखा है। तो हेडलाइंस में लिखा है आपका कि सीबीएसई व यूपी बोर्ड परीक्षा 2020, यूपी बोर्ड ने ख़त्म की प्रारंभिक गणित, सीबीएसई करने जा रहा है शुरू। तो ये कुछ हेडलाइंस हैं एंड इसके अंतर्गत कुछ न्यूज़ हैं जो हम आपको बताने जा रहे हैं। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप करके सारी इन्फॉर्मेशन हम जान लेते हैं। सबसे पहले यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं आपको बताना कि यूपी बोर्ड 2020 की परीक्षा से हाई स्कूल में प्रारंभिक गणित खत्म करने जा रहा है। अब तक कला वर्ग के छात्र छात्राओं के लिए प्रारंभिक गणित और विज्ञान वर्ग के छात्रों के लिए गणित का पेपर होता था। अब तक यानी कि पिछले 2019, 2018 इन सब में जो है वो कला वर्ग के छात्र जितने भी हैं, छात्राएं जितने भी हैं, वो प्रारंभिक गणित का पेपर देते थे, लेकिन विज्ञान वर्ग के जितने भी छात्र थे और छात्राएँ थीं वो गणित का पेपर देती थे। लेकिन 2020 में अब गणित का सिर्फ एक पेपर होगा। मज़े की बात यह है कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि CBSE बोर्ड 2020 में पहली बार बेसिक मैथ नाम से यही पेपर शुरू करने जा रहा है। यूपी बोर्ड हाई स्कूल में वर्षों की गणित वर्षों से गणित और प्रारंभिक गणित का विकल्प दे रहा था। कला वर्ग के बच्चों के लिए तैयार प्रारंभिक गणित के पाठ्यक्रम में अंक गणित का हिस्सा अधिक होता है था। यह विज्ञान वर्ग के बच्चों के निर्धारित गणित के कोर्स से थोड़ा सरल होता था। ठीक है, 2019 की हाई स्कूल परीक्षा के लिए गणित में बीस लाख छिहत्तर हज़ार आठ सौ चौहत्तर जबकि प्रारंभिक गणित में एक लाख अठारह हज़ार दो सौ बासठ छात्र छात्राएं पंजीकृत थे। तो इस बार ये हमको इन्फॉर्मेशन ये निकल के आ रही है कि जो पहले कला वर्ग के छात्र छात्राओं के लिए प्रारंभिक गणित का पेपर होता था वो इस बार नहीं होगा। उस उन दोनों यानी कि कला वर्ग के छात्र छात्राओं और विज्ञान वर्ग के छात्र छात्राओं के लिए केवल एक ही पेपर होगा इस बार, यानी कि 2020 में। ठीक है, लेकिन यूपी बोर्ड ने अब प्रारंभिक गणित को ख़त्म कर दिया है। अब दसवीं के सभी छात्र छात्राओं के लिए गणित का एक पेपर बनेगा। वहीं केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने छात्र छात्राओं के मन से गणित का भय समाप्त करने के लिए इसी साल बेसिक मैथ नाम से कोर्स शुरू किया है। छात्र स्टैंडर्ड मैथ और बेसिक मैथ में से कोई एक पेपर ले सकते हैं, यानी कि दो सीबीएसई में दो पेपर होगा, एक स्टैंडर्ड मैथ और एक बेसिक मैथ का। इनमें से आप कोई भी कोई एक पेपर ले सकते हैं। ठीक है, स्टैंडर्ड मैथ का सिलेबस मौजूदा स्तर का ही रखा गया है, जबकि बेसिक मैथ को आसान बनाया गया है। स्टैंडर्ड लेवल उन छात्रों को ध्यान में रखकर बनाया गया है जो आगे की पढ़ाई गणित के साथ करना चाहते हैं। वहीं बेसिक लेवल के लिए ये होगा कि जो गणित में उच्च शिक्षा हासिल नहीं करना चाहते हैं, बेसिक लेवल का प्रश्न पत्र थोड़ा आसान होगा।
यानी कि जो आगे की पढ़ाई मैथ से ही करना चाहते हैं वो स्टैंडर्ड लेवल के मैथ लेंगे, एंड जो मतलब आगे की पढ़ाई मैथ से नहीं करना चाहते हैं वो आप बेसिक लेवल का मैथ लेके आप अपनी पढ़ाई को पूरी कर सकते हैं। ये CBSE बोर्ड वाले स्टूडेंट्स के लिए है। लेकिन यहाँ पे जब हम देखते हैं तो यहाँ पे ये इन्फॉर्मेशन आ रही है कि यूपी बोर्ड जो है वो इस बार से ख़त्म कर देगा प्रारंभिक गणित का पेपर, यानी कि विज्ञान वर्ग और कला वर्ग के छात्र छात्राओं के लिए एक ही पेपर बनेगा मैथमेटिक्स का, जो आप दोनों के लिए होगा। ठीक है, तो I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी अच्छी लगी होगी। कैसा लगा ये इन्फॉर्मेशन एंड इससे रिलेटेड अगर आपको कोई समस्या है, कोई सुझाव है तो हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। फिलहाल ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। इस वीडियो को अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि उन सभी लोगों को ये चीज़ पता लग पाए। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।